हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम ललित कुमार शर्मा है और Paper Hacker में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम BA 1st year का जो सेमेस्टर वन है उसकी Political science को हम कर रहे हैं और जैसा कि हम लोगों के पहले ही दस क्वेश्चन जो हैं पूरे हो चुके हैं और हम हमारी जो है कौन सी तीसरी यूनिट अब स्टार्ट हो चुकी है। उसका जो पहला क्वेश्चन है वो हम लोगों ने कर लिया है भारतीय संविधान के बारे में कि स्रोत कहाँ से लिए गए हैं भारतीय संविधान को। और आज हमारा जो क्वेश्चन है वो भारत की प्रस्तावना को लेकर है। तो अगर हमें प्रस्तावना के बारे में कोई अगर पेपर में पूछेगा तो वह हमसे किस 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 तरीके से पूछ सकता है उसके बारे में देख लेते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर एक संक्षिप्त निबंध लिखिए। अगर ये हो, प्रस्तावना संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। ये विधान की आ, क्या है, ये संविधान सार रह गया है। ये क्या है, संविधान की आत्मा है। यहाँ भी मिस्टेक है, यहाँ भी संविधान है। ये संविधान की कुंजी है। विवेचना कीजिए। अगर हमसे पूछे कि संविधान की आत्मा क्या है, संविधान की क्या है कुंजी क्या है, इसके बारे में पूछे, या संविधान का महत्वपूर्ण अंग क्या है इसके बारे में पूछे, तब भी हमें किसके बारे में लिखना है, प्रस्तावना के बारे में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर लेख लिखिए। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में क्या परिवर्तन किया गया उसके बारे में पूछें, तभी भी हमको क्या बताना है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में हमको उसके आंसर के तौर पर लिख देना है। तो हम देखते हैं कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना संविधान से जुड़ा हुआ एक श्रेष्ठ आभूषण है। भारत की जो प्रस्तावना है वो क्या है, भारत के संविधान से जुड़ा हुआ एक श्रेष्ठ आभूषण, मतलब उसको क्या है, सुशोभित करने वाला एक अंग है। ये तो भारत के प्रजातंत्रीय गणतंत्रात्मक राज्य का एक संक्षिप्त लेकिन संपूर्ण मिस्टेक यहाँ पर संपूर्ण घोषणा पत्र है। क्या ये भारत जो भारत है उसके प्रजातंत्रीय गणतंत्र राज्य का क्या है, एक संक्षिप्त मतलब एक छोटा सा क्या है घोषणा पत्र है, जिसमें हमें क्या एक संक्षिप्त तौर पर, एक छोटे तौर पर बता दिया गया है कि हमारे संविधान को किस प्रकार से बनाया गया है, किस प्रकार से ढांचा तैयार किया गया है। ठीक है, क्योंकि प्रत्येक संविधान के प्रारंभ में सामान्यतः एक प्रस्तावना होती है। जैसा कि देखा गया कि विभिन्न विभिन्न राष्ट्रों के संविधान जो हैं उनमें देखा गया कि एक प्रस्तावना हर किसी में होती है, तो उसी को देखते हुए हमारे संविधान में भी क्या है, एक प्रस्तावना है, जिसके द्वारा संविधान के मूल उद्देश्य क्या है, जो संविधान है हमारे उसके मूल उद्देश्य मतलब क्या क्या उद्देश्य हैं वह लक्ष्यों को स्पष्ट किया जाता है। क्या है मूल उद्देश्य और लक्ष्यों को एक छोटे तौर पर, मतलब एक अगर किसी को जल्दी रिव्यू देखना हो तो उसके बारे में क्या बताती है हमारी जो प्रस्तावना है वो मूल उद्देश्य को बताती है और लक्ष्यों को बताती है। किसका, भारत के जो संविधान है उसके संविधान के गौरवपूर्ण मूल्यों को संविधान में इस प्रकार रखा गया है। संविधान के जो गौरवपूर्ण मूल्य हैं उसको संविधान में किस प्रकार रखा गया है, उसको प्रस्तावना जो है, प्रस्तावना क्या है हमारी, हम प्रस्तावना देख लेते हैं।
प्रस्तावना हमारी है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार अभिव्यक्ति है, विश्वास है, धर्म है और उपासना है की स्वतंत्रता। क्या है? इन चीज़ों की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, मतलब सभी लोगों को समान अवसर प्राप्त कराने के लिए उन सब में व्यक्ति की गरिमा क्या है, जो व्यक्ति है उनकी गरिमा को बनाए रखने के लिए, राष्ट्र की एकता को बनाए रखने के लिए और अखंडता को बनाए रखने के लिए क्या है, सुनिश्चित करने वाली बंधुता बनाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख तारीख क्या है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी संवत 2006 को जो है एतद द्वारा संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। तो ये क्या है हमारी, ये है संविधान की प्रस्तावना। अब हम इसके क्या है जो इसमें वर्ड आए हैं उनके वर्ड के बारे में भी देख लेंगे। हमारे संविधान की कुछ विवेचनाएं हैं, विवेचनाओं के बारे में पहले देख लेते हैं। प्रस्तावना के मुख्य तत्व को विवेचना निम्न प्रकार की गई है, मतलब संविधान की जो प्रमुख तत्व हैं उनकी विवेचना किस प्रकार की गई देखते हैं। सबसे पहले हम भारत के लोग इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। मतलब इसके बारे में कुछ जो विवेचनाएं हैं, मतलब जो इसकी विवेचना की गई है उसके बारे में देख लेते हैं। इस वाक्यांश का क्या अर्थ है कि अंतिम सत्ता जनता में निहित है, मतलब अंतिम रूप से जो जनता, जो क्या है सत्ता भारत की, वो किसमें निहित है, जनता में। जनता ही संविधान की निर्माता है और जनता ही इसे समाप्त कर सकती है। मतलब जो बनाने का और इसे समाप्त करने का अधिकार किसके पास है, भारत की जो प्रस्तावना और संविधान है उसका जो अधिकार है समाप्त करने का वो भारत की जनता के पास है। इसे समाप्त करने का अधिकार संघ व राज्य सरकार को नहीं है, ठीक है। इसे खत्म करने का और बनाने का जो अधिकार है वो भारत की राज्य सरकार को या संघ सरकार को या केंद्र सरकार को समाप्त करने का अधिकार नहीं है। जनता ने इसे संविधान को अपनी इच्छा से अंगीकृत, मतलब इसे अपनाया है। क्या है, अंगीकृत मतलब अपनाया है, अधिनियमित मतलब लागू किया है तथा आत्मर्पित किया है, मतलब स्वयं के द्वारा ही बनाया है, स्वयं के द्वारा ही लागू किया गया है। इसको किसके द्वारा, जनता के द्वारा, भारत की। उसे जनता पर विदेशी सत्ता, मतलब विदेश की जो सत्ता है, विदेशी सरकार है, उसके द्वारा एक पक्षीय सरकार द्वारा जनता पर थोपा नहीं गया है। जो मतलब विदेशी सत्ता है, जैसे कि हमारे यहाँ पर ब्रिटेन का शासन था उसके द्वारा, या फिर भारत की किसी एक पक्षीय सरकार के द्वारा क्या है, जनता पर थोपा नहीं गया है।
हम देख लेते हैं संपूर्ण संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का क्या मीनिंग है इसमें, हमारी जो प्रस्तावना है उसमें। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का क्या है? प्रभुत्व संपन्न का अर्थ है कि भारतीय गणराज्य आंतरिक और विदेशी मामलों में किसी अन्य शक्ति के अधीन नहीं है। तो संपूर्ण प्रभुत्व का क्या अर्थ है कि हमारा जो भारत है, राज्य सरकार है वो, या भारत जो राज्य है वो क्या है, किसी अन्य देश से भारत के आंतरिक मामले और बाहरी मामले में किसी देश के ऊपर अधीन नहीं है, बल्कि स्वयं फैसले लेने के लिए क्या है, स्वतंत्र है। इस संबंध में ये आलोचना भी की गई है कि प्रभुत्व संप्रभु राज्य होते हुए भी भारत राष्ट्रमंडल का सदस्य है। मतलब कुछ लोगों की विवेचना, कुछ लोग आलोचना करते हैं कि प्रभुत्व संपन्न होने के बावजूद भी भारत क्या है, भारत जो है राष्ट्रमंडल का सदस्य है। राष्ट्रमंडल एक ग्रुप है, उसका सदस्य है, जिसका अध्यक्ष एक ब्रिटिश सम्राट है होता है। मतलब जिसका अध्यक्ष कौन है, ब्रिटिश सम्राट होता है, जबकि भारत एक प्रभुत्व संपन्न है। परंतु राष्ट्रमंडल का सदस्य होने से भारत की संप्रभुता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। लेकिन कुछ लोगों का ये भी मानना है कि भारत का जो राष्ट्रमंडल का सदस्य होने से भारत की जो संप्रभुता है उस पर कोई भी असर नहीं पड़ता है, क्योंकि राष्ट्रमंडल राज्यों का एक ऐच्छिक समझौता है। राष्ट्रमंडल क्या है, राज्यों के द्वारा, मतलब कुछ देशों के द्वारा आपसी में क्या एक ऐच्छिक समझौता है, आपसी में एक दूसरे के द्वारा इच्छा से किया गया समझौता है। तो इसके द्वारा भारत की जो संप्रभुता है उस पर कोई असर नहीं पड़ता। अब हम देख लेते हैं कि समाजवाद का क्या, समाजवादी का क्या मीनिंग है। हमारी संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें जो तीसरा चौथा वर्ड है वो है समाजवादी। यद्यपि संविधान के अनेक सदस्यों द्वारा इस बात पर बल दिया गया है, दिया गया था कि भारत को एक समाजवादी राज्य घोषित किया जाना चाहिए। कुछ जो भारत के विद्वान थे, भारत के उस टाइम पर लोग थे, उनके द्वारा ये कहा गया था कि भारत को क्या एक समाजवादी राज्य घोषित कर दिया जाए। लेकिन तब अधिकांश सदस्यों ने इस विचार को इस आधार पर त्याग दिया कि वे एक विशेष दर्शन के साथ जोड़ने पर, जोड़ने से विवाद का विषय बनेगा। मतलब एक विशेष दर्शन, मतलब किसी एक चीज़ से जोड़, किसी एक तरफ जोड़ने से क्या है, भारतीय संविधान जो है और भारत के लोगों को क्या एक विवाद का विषय बन जाएगा ये। परंतु सन उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर में क्या हुआ, आपातकाल लगा और इंदिरा गांधी की सरकार थी उस टाइम पर। इंदिरा गांधी सरकार द्वारा संविधान की प्रस्तावना में संशोधन कर, मतलब संविधान की प्रस्तावना है वो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। उस टाइम पर किसकी सरकार थी, उस टाइम पर इंदिरा गांधी की सरकार थी। तो उस टाइम पर क्या हुआ, भारत में बयालीसवां संविधान संशोधन होता है और समाजवाद जो शब्द है उसको भारत के संविधान में और भारत के संविधान की प्रस्तावना में जोड़ दिया जाता है। ठीक है, उस टाइम पर हमारे तीन शब्द को जोड़ा गया था। हम्म, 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 तो तीन शब्दों को जोड़ा गया था किसकी सरकार में, इंदिरा गांधी की सरकार में। ठीक है, संविधान का समाजवादी शब्द को इसलिए जोड़ा गया कि भारतीय राज्य व्यवस्था को एक दिशा दी जानी चाहिए। भारतीय राज्य है उसकी जो व्यवस्था है उसको क्या है, वो समाजवादी शब्द को इसलिए जोड़ दिया कि उसमें एक सही दिशा दे दी जाए भारतीय संविधान की प्रस्तावना में।
अब हमारा जो चौथा वर्ड है वो है धर्मनिरपेक्ष, जो कि भारत की संविधान की प्रस्तावना में क्या है आपको देखने को मिला था स्टार्टिंग में, जिसमें जोड़ा गया है किसके में देखा गया है हमारे किसमें धर्मनिरपेक्ष को देखा गया है किसमें, भारत की संविधान की प्रस्तावना में। तो हम देख लेते हैं कि हमारा धर्मनिरपेक्ष क्या मीनिंग है। संविधान की प्रस्तावना में ये शब्द क्या है, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर में क्या हुआ था, बयालीसवां संविधान संशोधन, और उस टाइम पर किसकी सरकार थी, इंदिरा गांधी की। तो बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा क्या जोड़ दिया गया, एक हमारा धर्मनिरपेक्ष भी उसमें जोड़ दिया गया, एक समाजवाद धर्मनिरपेक्ष, दो शब्द हो गए। इसका अर्थ है कि भारत धर्म के क्षेत्र में ना धर्म विरोधी है और ना धर्म का प्रचारक, बल्कि वह तटस्थ है। इसमें क्या है कि भारत किसी भी एक धर्म को मानने वाला नहीं है, ना ही वह किसी के धर्म की विरोध करता है और ना ही किसी के धर्म को मानता है। ठीक है, वो क्या है, अपने आप में एक तटस्थ है, मतलब दोनों में न्यूट्रल है। जो हमारा पांचवा शब्द है लोकतंत्रात्मक, उसके बारे में देख लेते हैं लोकतंत्रात्मक क्या होता है। लोकतंत्रात्मक का अर्थ है कि भारत में राज सत्ता का प्रयोग जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि करते हैं, वे जनता के प्रति उत्तरदायी होते हैं। तो हमारा जो लोकतंत्रात्मक का मतलब है कि भारत जनता के द्वारा जनता के लिए चुना गया शासन, मतलब भारत में क्या है, जनता के द्वारा चुना गया शासन, मतलब जनता के द्वारा चुने गए कौन, जनता के द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि, प्रतिनिधि को चुना जाता है और वो क्या होते हैं प्रतिनिधि, जनता के प्रति उत्तरदायी होते हैं, मतलब उनको क्या है, जनता के लिए उत्तर देना, उत्तर देने के लिए वो बाध्य होते हैं। हमारा जो छठा क्वेश्चन है गणराज्य। गणराज्य के बारे में देख लेते हैं, गणराज्य का मीनिंग क्या है। गणराज्य का अर्थ है कि राज्य अध्यक्ष का प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित होना। मतलब क्या है, भारत के जो कौन है राज्य अध्यक्ष, जैसा कि भारत के राष्ट्रपति का जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होना। भारत के राज, राज्य के अध्यक्ष जो हैं राष्ट्रपति, उनका या उनका क्या है निर्वाचन या तो प्रत्यक्ष रूप से हो या अप्रत्यक्ष रूप से। प्रत्यक्ष रूप से वो होता है जिसमें हम डायरेक्ट किसी डायरेक्ट क्या है वोट दे, देकर बनाते हैं, जैसे कि सांसद हो गए और प्रधानमंत्री हो गए हमारे, जिन्हें हम सीधे वोट देकर बनाते हैं। जबकि हमारे जो अप्रत्यक्ष है उसमें हम अपने द्वारा चुने गए एम्प्लॉय, मतलब अपने द्वारा चुने गए जो नेता वगैरह होते हैं उनके द्वारा वोट करके क्या है अप्रत्यक्ष तौर पर चुनाव होता है, जैसा कि राष्ट्रपति का आप लोगों को पता है। और हमारा देखते हैं सातवां जो वर्ड है सामाजिक और आर्ट आर्थिक और राजनीतिक न्याय, इसको भी हमारे संविधान की प्रस्तावना में देखने को मिलते हैं ये सब। सामाजिक न्याय का अर्थ क्या है कि सभी नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के समानता प्राप्त हो, कि भारत में किसी भी रहने वाले किसी भी धर्म, जाति अथवा मजहब का कोई व्यक्ति हो, उसको क्या है जाति के आधार पर या फिर नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के, किसी किसी भेदभाव के क्या है समानता का अधिकार है, वो सब क्या है आपस में समान है।
आर्थिक न्याय का अधिकार, आर्थिक न्याय क्या है? आर्थिक न्याय समाज में आर्थिक गरीबी और अमीरी ना हो, मतलब भारत का जो समाज है उसमें ना तो ज़्यादा रईसी हो और ना ही ज़्यादा गरीबी हो, सब दोनों के बीच क्या होना चाहिए? तालमेल। राजनीतिक न्याय क्या है? सभी नागरिकों को राजनीतिक क्षेत्र में समान और स्वतंत्र रूप से भाग लेने का अवसर हो। मतलब जो राजनीतिक क्षेत्र है, मतलब जो हमारे जो चुनाव वगैरह होते हैं उसमें क्या है, सभी लोगों को निर्वाचित होने का, मतलब सभी लोगों को चुने जाने का क्या है, स्वतंत्र रूप से अवसर प्राप्त है, मतलब वो भाग लेकर स्वतंत्र रूप से चुने जा सकते हैं। और हमारा जो आठवां है, स्वतंत्रता, समानता और सम और स्वतंत्रता है हमारी, समानता और संप्रभुता है, ठीक है। संविधान में भारतीयों को विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना, मतलब विचार, अपने विचार रखने की, अपनी अभिव्यक्ति, बातचीत करने की, विश्वास मतलब विश्वास रखने की, धर्म, अपने किसी भी धर्म को मानने की और उपासना, उसकी पूजा पाठ करने की स्वतंत्रता दी गई है। क्या है हमारे संविधान में इसकी क्या है, स्वतंत्रता दी हुई है। नागरिकों को प्रतिष्ठा, मतलब अपनी प्रतिष्ठा को बनाए रखने और अवसर की समानता प्रदान की गई है। नागरिकों को क्या है, अपनी प्रतिष्ठा, अपनी प्रतिष्ठा मतलब अपने पद को रखने की और क्या है, अवसर की समानता। सभी लोगों को क्या है, एक जैसे अवसर हैं। जो हमारे देश देश में जितने भी लोग हैं उन सबको, चाहे वो रईस हो, चाहे अमीर या गरीब हो, उन सब क्या है, अवसर की सबको समानता है, एक जैसे हैं सब लोग समानता में। अंत में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता तथा अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए प्रस्तावना में संकल्प लिया गया है कि भारत की राष्ट्र की एकता को बनाए रखने के लिए क्या है और अखंडता, मतलब मतलब भारत को एकजुट बनाए रखने के लिए क्या किया गया है, बंधुता बनाने के लिए प्रस्तावना में संकल्प लिया गया है कि हम भारत को क्या है, एकजुट बनाएंगे और अखंड बनाएंगे। अब हम देख लेते हैं कि हमारी प्रस्तावना का महत्व क्या है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के महत्व के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। हम्म, नीचे प्रस्तावना का महत्व के बारे में देख लेते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना को बताते हुए क्या है, ठाकुर दास भार्गव जी हैं, उन्होंने कुछ कहा है, क्या लिखा है, प्रस्तावना संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। जो ठाकुर दास भार्गव जी हैं उन्होंने बताया कि संविधान जो हमारा क्या है, संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना को संविधान का महत्वपूर्ण अंग किसने बताया, ठाकुर दास भार्गव जी ने। ये विधान की आत्मा है, क्या है, संविधान की क्या है, यहाँ मिसप्रिंट है, संविधान की क्या है, ये आत्मा है, ये विधान की कुंजी है, ये क्या है, संविधान की कुंजी है, ठीक है, चाबी है।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना का अनेक दृष्टियों से महत्व। अब हम देख लेते हैं भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसके महत्व के बारे में, उसका महत्व क्या क्या है। अगर हम पहले महत्व के बारे में देखें तो प्रस्तावना में शासन प्रणाली का ज्ञान होता है। संविधान की प्रस्तावना में क्या है, क्या किस प्रकार से शासन भारत का चलाया जाएगा, उसकी शासन प्रणाली का क्या है, सीधे सीधे तौर पर हमें ज्ञान हो सकता है प्रस्तावना पढ़कर ही। कि शासन का स्वरूप लोकतंत्रात्मक है, स्वेच्छा स्वेच्छाचारी नहीं है। मतलब अगर हम प्रस्तावना को पढ़कर देखें तो हम उसे पता लगा सकते हैं कि हमारे संविधान जो क्या, क्या है, लोकतंत्रात्मक है, ना कि स्वेच्छा स्वेच्छा से बनाया, स्वेच्छा से चुने जाएंगे। तो अगर प्रणाली, अगर हमारे शासन क्या है, प्रस्तावना को पढ़ा जाए तो हमें पता चल जाए कि हमारा जो भारत का संविधान है क्या है, लोकतंत्रात्मक है। दूसरे पॉइंट को देख लेते हैं। प्रस्तावना में, प्रस्तावना से शासन सिद्धांतों का ज्ञान होता है। प्रस्तावना से क्या होता है, शासन के सिद्धांत, मतलब शासन के सिद्धांत क्या है कि शासन का उद्देश्य लोकहित है या व्यक्तिहित नहीं है। मतलब अगर देखा जाए प्रस्तावना में शासन सिद्धांतों का ज्ञान होता है। भारत की जो प्रस्तावना है उसमें शासन के सिद्धांतों का ज्ञात होता है कि वो भारत के लोगों के प्रति हितकारी है, लोकहित में है उसका उद्देश्य, या फिर क्या है, व्यक्तिगत हित में है, या फिर फिर एक ही व्यक्ति या किसी निश्चित विशेष व्यक्तियों के हित में है। उसकी जानकारी भी हमें कहाँ से मिलती है, प्रस्तावना से भारत के। हमारा तीसरा पॉइंट है, शासनकर्ताओं को राजनीतिक और दायित्व का आभास प्रस्तावना के माध्यम से होता है। क्या है, शासनकर्ता जो हैं उनको क्या है, राजनीतिक, उनके राजनीतिक जो दायित्व हैं और राजनीतिक जो दायित्व हैं उनको अभ्यास, मतलब उनको पता कहाँ से चलता है, भारत की संविधान की प्रस्तावना के द्वारा। हमारे चौथा है वो है कठिन परिस्थितियों में प्रस्तावना राह दिखाती है। मतलब जब कोई कठिन परिस्थिति आ जाती है, जैसे कि उस टाइम पर एक केस हुआ था संपत्ति के अधिकार को लेकर, तो उसकी जो एक कठिन क्या था, कठिन परिस्थिति थी जिसके बारे में ज़्यादातर संविधान के बारे में नहीं दिया हुआ था। इस कारण उस समय जो था न्याय वो प्रस्तावना को देखकर ही किया गया था। इसलिए क्या है, प्रस्तावना हमारी क्या दिखाती है, राह दिखाती है। पांचवा पॉइंट है, प्रस्तावना संविधान संचालन में प्रकाश स्तंभ के समान उपयोगी है। भारतीय जो प्रस्तावना है वो संविधान को चलाने में, संचालन मतलब चलाने में, प्रकाश स्तंभ मतलब एक लाइट की तरह क्या करती है, उपयोगी काम करती है। शासन को, भारत के शासन को चलाने में प्रस्तावना का क्या है, बहुत ज़्यादा उपयोग है, एक लाइट के मतलब एक प्रकाश के तौर पर। अब हम छठा पॉइंट देख लेते हैं, प्रस्तावना में संविधान का सार एवं संक्षिप्त रूप है। मतलब संविधान की प्रस्तावना जो है उसमें भारत के संविधान का क्या है, एक सार है और संक्षिप्त रूप है। मतलब पूरा संविधान क्या है, बहुत बड़ा है, जबकि संविधान की प्रस्तावना क्या है, छोटी सी है। उसी में क्या है, पूरे संविधान के बारे में एक छोटे से रूप में हमको बता दिया गया है कि हमारे संविधान जो है किस प्रकार से बना है या किस क्षेत्र में बना है। हमारा आठ सातवां पॉइंट देख लें, प्रस्तावना संविधान की प्रेरक शक्तियों के रूप में महत्वपूर्ण उल्लेख प्रलेख है। मतलब भारतीय संविधान जो है उसकी प्रस्तावना जो है संविधान की प्रेरक शक्ति, मतलब जो शक्तियां हैं प्रेरक, उनका क्या है, महत्वपूर्ण उल्लेख करती है।
आठवां पॉइंट है, प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है, फिर भी ये उसका प्रेरणा स्रोत है, उसकी आत्मा है। कुछ लोगों का मानना है कि भारत की जो संविधान की जो संविधान का जो प्रस्तावना है वो भारत की क्या है, संविधान की आत्मा है। लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि संविधान की अंग या अंग, अंग नहीं है, लेकिन क्या है प्रस्तावना कुछ जगह पर अंग है, कुछ जगह पर अंग नहीं है, फिर भी ये उसका क्या है, प्रेरणा स्रोत तो है ही है और उसकी आत्मा है। तो कुछ लोगों का मानना है कि आत्मा है और कुछ लोगों का मानना नहीं भी है, लेकिन ये प्रेरणा कम से कम ये क्या है, एक प्रेरणा स्रोत तो है ही है। तो इस प्रकार हम क्या देखते हैं, इस प्रकार हमें देखते हैं कि इस प्रकार प्रस्तावना से संविधान निर्माताओं की भावनाओं और आकांक्षाओं का ज्ञान होता है। मतलब संविधान निर्माताओं की प्रस्तावना के द्वारा क्या हमें पता चलता है, संविधान निर्माताओं की भावनाएं क्या थी बनाने के पीछे और उनकी आकांक्षाएं, मतलब उनका क्या उद्देश्य थे। भारतीय संविधान की सफलता का मुख्य कारण उसकी प्रस्तावना का व्यापक और उपयोगी होना है। मतलब जो भारत की संविधान है उसकी सफलता का मुख्य कारण क्या है, भारत की संविधान की प्रस्तावना व्यापक, मतलब एक छोटी सी और बहुत कुछ समेटे हुए हैं, और यही कारण है कि इस भारत का संविधान क्या है, एक सफल है। डॉक्टर सुभाष कश्यप जो हैं उनके शब्दों में देखें कि उन्होंने क्या बताया संविधान की प्रस्तावना के बारे में। प्रस्तावना में निहित पावन आदर्श हमारे राष्ट्रीय आदर्श हैं। प्रस्तावना में जो निहित पावन आदर्श हैं, अच्छे आदर्श हैं, वो क्या है, राष्ट्रीय आदर्श हैं, मतलब पूरे राष्ट्र के आदर्श हैं। और जहाँ के भी और जहाँ की ओर जहाँ की तरफ वो क्या है, और हमें गौरव में अतीत से जोड़ते हैं। और क्या ये जो भारत के जो क्या आएंगे राष्ट्रीय आदर्श हैं या जो प्रस्तावना में पावन आदर्श हैं, वो हमें गौरव में अतीत से जोड़ते हैं। वहाँ उसके भविष्य की आकांक्षा को भी संयोजित संयोजित है, ठीक है, संयोजित करते हैं। तो भारत की जो प्रस्तावना है उसमें जो आदर्श क्या है, पावन आदर्श है, वो हमें क्या है, भविष्य की आकांक्षाओं से, आकांक्षाओं की ओर दिखाई देते हैं, आकांक्षा को दिखाते हैं। तो ये था हमारा संविधान की प्रस्तावना। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये भारत की संविधान की जो प्रस्तावना बताई गई है वो समझ में आई होगी। अगर आपको ये समझ में आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल जो Paper Hacker है उसको सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you class.